सल्मान खान का शो बिग बॉस ओटीटी टू इन दिनों खूब देखा जा रहा है। सल्मान को कैमरे पर सिग्रेट पकड़े हुए पकड़ा गया था। इसके तुरन बात उनकी तस्वीरी सोशल मीडिया पर लीग हो गई थी और इक पड़ी पहस छिड़ गई थी। अभिनेता ने होस्ट के रूप में बिग बॉस ओटीटी टू से किनारा कर लिया है। रिपोर कि शारुक खान के आने वाली फिल्म दंकी पर नए अपदेट आया है, जिसका हिससा तापसी पंदू भी है। हाली में तापसी पंदू ने सोशल मीडिया पर आस्क मीएनिधिन सेशन चलाया और इस दौरां डंकी पर खुलकर बात की। आस्क मी एनिफिन सेशन के दौरान एक यूजर नितापसी पन्नू से शारुख खान स्टारर डंकी के बारे में पूछा, इस पर जबाब देते हुए आक्ट्रिस ने कहा, मुझे सिर्फ इतना पता है कि मुझे कुछ दिनों के लिए शूटिंग करनी है और अधिक जानकारे के लिए मुझे लगता है आपको फिल्म के निर्देशक राजकुमारी इरानी से ही पूछना चाहिए, मुझे लगता है कि केवल वो ही जानते हैं कि वास्तब में क्या हो रहा है और पहला लोग कब आएगा और कुछ भी, मैं बस वहाँ जाकर शूटिंग करना चाहूंगी और वापस आना चाहूंगी और मुझे खुशी है कि मैं उस फिल्म का हिस्सा हूँग। दिपिका पादुकॉन और प्रभास की आने वाले फिल्म प्रोजेक्ट के का फैंस पे सबी से इंतजार कर रहे हैं। इसी वीच अब प्रोजेक्ट के का बिलबोर्ट पर प्रदक्षित होने वाला वीडियो सोशल मीडिया पर वारह भी हो गया है। इतना ही नहीं रात और रात मेकर्स ने एक्रस दिपिका पादुकॉन का फर्स्ट लुक पोस्टर भी जारी कर दिया है। बता देगी प्रोडक्षिन हाउस की ओर से एलान किया गया था कि सोमवार को शाम पाच बजे पोस्टर रिलीस किया जाएगा लेकिन शाम को रिलीस नहीं हुआ। आखेकार मेकर्स ने बड़ा सर्प्राइस देते हुए सोमवार देर रात दिपिका का फर्स लुक साजा कर दिया। रिलीस हुए इस पोस्टर में दिपिका इंटेंस लुक में नजर आ रही है और किसी चीज़ को घूर रही है। इसके साथ काप्षिन में लिखा है बेटर कल के लिए एक उमीद जगी है ये प्रोजेक्ट केस ही दिपिका पादुकोन है पहली जलग 20 जुलाई अमेरिका और 21 जुलाई भारत में। बता दे कि फांस को भी अभिनेतरी का ये लुक काफी पसंद आ रहा है। बॉलिविड के स्टार आक्टर कारतेकारियन की फिल्म सत्य प्रिम की कता हाली में रिलीज हुई। इस बास से कारतेकारा बहुत खुश है और अपकमिंग प्रॉजेक्ट्स पर काम करने के लिए पूरी तरह से तयार भी। इसी बीच कार्तिकारियन का एक पोस्स सामने आया है जो कि इंटरनेट वर्ल में लोगों के बीच एक चर्चा का विशय बन जा है दरसल कार्तिकारियन ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को अपडेट करते हुए एक तस्वीर शेयर के लिए है इसके साथ ही आक्टरने के अप्शन में लिखा है मैं अपनी अगली रॉमांटिक फिल्म का इंपजार कर रहा हूँ कोई है इस तस्वीर में कार्तिकारियन ब्लाक आउट्फिट में एक इंटेंस लुक में नजर आ रहे हैं कार्ते कारेंट की इस पोस्स के सामने आने की बात लोग ऐसे कयास लगा रहे हैं कि वो जल्दी आश्ची की थ्री में नजर आ सकते हैं प्रियंका चोप्रा ने बॉलिवुड में कई यादकार फिल्में की हैं आक्रिस ने हिंडी फिल्म इंडस्ट्री में बतोर सपोर्टिंग आक्रिस अपने करियर की शुरुआत की थी लेकिन उनकी महनत और लगन ने आक्रिस को बुलंदियों पर पहुचा दिया कुछी सालों में प्रियंका चोप्रा बॉलिवुड की टॉप आक्रिस इसमें शुमार हो गए और नज़र डाले प्रियंका चोप्रा की कुछ खास परफॉर्मेंस का का है अब बात करें उनके हाल फिलहाल के प्रोजेक्ट की तो प्रियंका चोप्रा शायद जल्दी फरान अक्तर की फिल्म जीले ज़रा में नज़र आईंगी बॉलिवर्ड इंडस्ट्री की पंगा कुईन यानि की कंद्या रनौत अपने बहतरी इंकिरदार से दर्शकों का मनुरंजन करती और उनका दिल जीती नज़र आती है आकरस इन दिनों अपनी फिल्म एमर्जेंसी को लेकर सुख्यों में है इसकी साथ ही कंद्या की एक और अपकमिंग फिल्म पर बड़ा अब डेट आया है जिसमें साउथ सूपरस्टार विजे सेतुपती के जुड़ने की जानकारी सामने आ रही है इस खबर के सामने आते ही सोशल मीडिया पर प्रतिक्रियाओ की लड़ी लग चुकी है रिपोर्ट्स की माने तो एमर्जेंसी की बार कंद्या रनौत साउथ स्टार विजे सेतुपती के साथ एक फिल्म में सहयोग करेंगी हाला कि अभी तक इन खबरों की आधिकारिक पुष्ट्री तो नहीं हो सकी है लेकिन इस वारल न्यूस ने सोशल मीडिया पर चर्चाओ का बाजार गर्म कर दिया है नेटिजन्स ने इंटरनेट पर खोच की है और उन्हें एक मनोवेग्यानिक फ्रिलर का पोस्टर मिला है जो कि अब सोशल मीडिया पर भी वारल हो रहा है साउथ सूपरस्टर प्रभास की अपकमिंग फिल्म सालार पार्ट वन सीसफार से फैंस अमेद मेकर्स को भी काफी उम्मीद है मूवे दुनिया भर में 5000 से अधिक स्थानों पर रिलीज होने वाली है इस फिल्म को लेकर चर्चाओ का बाजार भी गर्म है साथ ही इससे जुड़ा हर एक अपडेट हेडलाइन का हिस्सा बन रहा है मही प्रभास की इस आने वाले फिल्म को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है सालार के विदेशी वितरन कंप्रियों में से एक प्रत्यनगिरी से नमाज में ट्विटर पर घोश्टा की कि प्रभास स्टारर फिल्म उत्री अमेरिका में 1989 से अधिक स्क्रीन पर रिलीज होगी जो एक भारत्य फिल्म के लिए रिकॉर्ड संख्या है फिल्म संबंदित इस ट्वीट को प्रभास ने भी साजा किया है जिसमें लिखा है उस व्यक्ति के जन दिन वर्ष को उन स्थानों के साथ चिंहित करने हुए हम उत्री अमेरिका में इसे रिलीज कर रहे हैं 1989 स्थान किसी भी भारते फिल्म के लिए सर्व कालिन डिकॉर्ड रिलीज बता दे कि फिल्म का प्रेमियर 27 सितंबर को अमेरिका में होगा Bollywood के खिलाडी कुमार यानिकी अक्षे कुमार की फिल्म Oh My God 2 इन दिनों काफी चर्चा बटो रही है हाली में इस फिल्म का फीजर रिलीज हुआ जिससे लोग काफी पसंद भी कर रहे हैं हाला कि कुछ लोग इस मूवी का जमकर विरोद भी करते नजर आ रहे हैं को देखने के बाद कुछ लोगों की भाबनाए आहत हो गए इसे देखते हुए फिल्हार सेंसर बोड ने इस मूवी की रिलीज पर रोक लगा दी है इसी बीच Oh My God 2 का पहला गाना उची उची वादी रिलीज हो गया है जो कि इंटरनेट पर लोगों के बीच चर्चा का विशा बन गया है अक्षे कुमार ने बीते दिन Oh My God 2 का पहला गाना उची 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 वादी का टीजर अपने सोशल मीडिया पर शेयर कर बताय था कि आज ये सौंग डिलीज होने वाला है इसी बीच Oh My God 2 का ये गाना उची उची वादी यूट्यूब पर आउट हो चुका है इस सौंग में पंकस्तिर पार्टी भगवान शिफ की भक्ती में लीन नजर आ रहा है तो भही गाने में अक्षे कुमार का भी लुक देखने लायक है पंजाबी और बॉलवर्ट सिंगर रापर बाथशा एक बार फिर सुर्खियों में है तर असल सोशल मीडिया पर उनका एक वीडियो वारिल हो रहा है जिसमें दिखाय जा रहा है कि वो परफॉर्म करते हुए स्टेज से नीचे गर गए अब इस वीडियो पर सिंगर ने अपने सफाई दी है इस वीडियो में देख सकते हैं कि एक शक्स स्टेज पर पर फॉर्म करता नजर आ रहा है यह शक्स ब्लाग टीशेट और मार्चिंग शॉट्स के साथ वाइट स्निकल्स में है यह शक्स दिखने में ऊपर हो बार्चा जैसा ही दिख रहा है गाते गाते अचारा को स्टेज पर अपना बालंस खो देता है और फिर नीचे एक बॉक्स में गर जाता है हाला कि हाथ से की वीडियो बार्चा ने इस पर रियाक किया है उन्होंने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक वीडियो शेर की जिसमें व 2015 में आई रोमांटिक कॉमेडी फिल्म दमलगा के हैशा से बतौर अदाकारा इंडस्ट्री में कदम रखने वाली अभिनेत्री भूमी पेड़ने कर आज अपना जैन दिन बना रही है फिल्म दमलगा के हैशा में उन्होंने एक अधिक बजन वाली दुहन का किरदार निबाया था जिसे खूब सरहा भी गया था इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्म पेर अवोर्ड भी मिला था आक्रिस ने अलग अलग जौनर की फिल्मों में बहतरीन अभी नए से फैंस का दिल जीता है अपने करियर के दौरान उन्हें कई ब्लॉगबस्टर फिल्में दी हैं जिन में से दमलगा के हैशा टॉयलेट एक पेम पका था शुब मंगल साथान ला स्टोरीज जैसी बहतरीन फिल्म में शामिल है इसके अलावा वर्क फ्रेंटी बात करें तो एक्रिस हाल ही में भीड और अफ़वा में नज़र आएं हैं वीडियो डेस्क अमरुजाला डॉट कॉम अमरुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमरुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर